नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस वीडियो से हम एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इस सीरीज में आपको चार से पांच वीडियोस मिलने वाले हैं। चार से पांच वीडियोस में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर का एनालिसिस मिलेगा with different angles. CGPSC mains का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस पेपर आपको अलग-अलग एंगल से यहाँ पर पांच वीडियो मिलने वाले हैं। अलग-अलग एंगल से कहने का मतलब यह है कि सिलेबस को डिस्कस करते हुए हर एक पेपर का आपको यहाँ पर ब्रीफ दिया जाएगा कि पिछले कुछ समय से या फिर पिछले कुछ सालों से कैसे CGPSC द्वारा क्वेश्चंस पूछे गए हैं या फिर आने वाले समय में कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और ये भी आपको शुरू से बताया जाएगा कि CGPSC के मेन सिलेबस का ट्रेंड कैसा है, कैसा उसका Pattern है, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का कैसा Pattern है, कौन-कौन से सब्जेक्ट कौन-कौन से पेपर में है, कौन-कौन से पार्ट में है, उसका वेटेज किस प्रकार से है। क्योंकि होता क्या है ना कि आप सिर्फ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात नहीं हो रहा है, अगर आप किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो, स्कूल लेवल से कॉलेज लेवल तक किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हो, तो जब तक आप सिलेबस को बेहतर तरीके से नहीं समझोगे, बेहतर तरीके से समझने का मतलब है कि जब तक आप सिलेबस की गहराई में नहीं चले जाते तब तक आपका प्रिपरेशन सटीक या फिर बेहतर हो ही नहीं सकता। या फिर अगर आप जब तक उसके गहराई तक नहीं पहुंचे, आप सही रास्ते पर चल रहे हो या नहीं, ये आप बता ही नहीं सकते। तो अगर आपको पेपर क्रैक करना है, सीमित समय में तैयारी करना है, बेहतर तरीके से तैयारी करना है, सही रास्ते पे चलना है, फ्रस्ट्रेशन से दूर रहना है, निगेटिविटी से दूर रहना है, अपने आप को मोटिवेटेड रखना है, तो आपको सही तरीके से सही रास्ते पे चलना बहुत आवश्यक है। और रास्ता है आपका, यानी कि आपको जो रास्ता दिखाएगा वो है आपका सिलेबस। तो इस सीरीज में हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको वो बता दूं, उसके बाद आज के वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं उस पर बात करेंगे। तो इस सीरीज में आपको जैसे ऊपर आपने हेडिंग पढ़ा CGPSC mains previous year questions paper analysis with different angles, previous year के क्वेश्चंस पेपर को अलग-अलग एंगल से एनालिसिस किया जाएगा। डेप्थ लेवल कौन से सब्जेक्ट का होता है, डिफिकल्टीज लेवल कैसे होता है। अगर एक टॉपिक से चार नंबर के क्वेश्चंस पिछले साल पूछे गए थे, लेकिन उसी टॉपिक से पिछले के पिछले साल आठ नंबर के क्वेश्चंस पूछे गए थे, या फिर इस साल किस प्रकार से उस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, उस टॉपिक्स का वैल्यू कितना है, कौन से टॉपिक से कितने साल क्वेश्चंस पूछे गए हैं पिछले तीन चार सालों में, हर एक एंगल को इस सीरीज में हम समझेंगे। तो लगभग चार से पांच वीडियोस आपको इस सीरीज में मिलने वाला है। सारी चीजों को हम समझेंगे, एक एक टॉपिक को हम ब्रीफ में आप तक बताएंगे कि अगर इससे दो नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, चार नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, आठ नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, तो इस साल कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं।
या फिर टॉपिक्स का इंपॉर्टेंस क्या है, ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, इस सब्जेक्ट का ये पार्ट कितना इंपॉर्टेंट है, हर एक चीज को हम डिस्कस करेंगे। तो इस सीरीज का आज का जो पहला वीडियो है वो होगा आपका syllabus discussion and marks distribution analysis, और उसके बाद आने वाले समय में इन टॉपिक्स पे आपको वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे subject weightage in the mains examination, how questions prepare, how question paper prepared by CGPSC, इनके क्वेश्चन पेपर को CGPSC द्वारा जब तैयार किया जाता है तो किन बातों का ध्यान रखा जाता है, कैसे क्वेश्चन पेपर डिजाइन किए जाते हैं। इसके अलावा CGPSC आपसे चाहता क्या है, जब आप CGPSC, जब CGPSC क्वेश्चन फ्रेम करता है तो CGPSC के कुछ डिमांड्स होते हैं कि इन क्वेश्चंस के आधार पे वो आपसे मांगना क्या चाहता है, उसी क्वेश्चंस पे फिर अगर उसके डिमांड फुलफिल हो गया तो उसी आधार पे वो मार्क्स जो है आपको देता है। तो सारे पॉइंट्स यहां पर हम समझने वाले हैं। तो आज जो हमारा मेन फोकस है इस वीडियो में वो है CGPSC mains syllabus and marks distribution. इसका एक ओवरव्यू होगा ताकि आप शुरू से चीजों को समझते चलें, आपको कहीं पर यह ना लगे कि ये चीजें समझना ही आ रही हैं। अगर कोई नया बच्चा भी है तो चीजों को बहुत आसानी से समझ सकता है, बहुत बेहतर तरीके से समझ सकता है, बारीकी से समझ सकता है। तो इसीलिए इस सीरीज में हमने पांच वीडियो रखा है, चार से पांच वीडियो, ताकि शुरू से लेकर एकदम अंत तक सिलेबस के गहराई तक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर के आधार पर सब कुछ आपको बताया जाए। बात समझ आ रही? चलो, तो सबसे पहले अगर आप Competition Community से जुड़ना चाहते हैं तो ये Competition Community का Mobile Application का क्यूआर कोड है। क्यूआर कोड स्कैनर से आप इसे स्कैन करें और Competition Community का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें। ये आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। अगर आप सही तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, सही मार्गदर्शन की आवश्यकता है आपको, तो Competition Community का Mobile Application इस क्यूआर कोड को सर्च करके स्कैन करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, या डायरेक्ट गूगल प्ले स्टोर पर जाएं, वहां पर Competition Community सर्च करें, फिर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है। अगर आप हमसे रेगुलर जुड़े रहना चाहते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो होता है, चाहे एग्जाम से रिलेटेड हो, चाहे आपके कंटेंट से रिलेटेड हो, या फिर जो हम कंटेंट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, या फिर हमारे द्वारा जो चीज़ें लाई जाती हैं उसका एकदम लेटेस्ट अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल को भी आप स्कैन करके हमसे जुड़ सकते हैं, या direct at the rate competition community one Telegram पे आप सर्च करें और वहां से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जब आप CGPSC का प्रिपरेशन शुरू करते हो तो आपको मिलता है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, मेंस एग्जामिनेशन, उसके बाद इंटरव्यू, उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन। ये तीन Pattern होते हैं। तो आज के इस वीडियो में प्रीलिम्स पे बिल्कुल बात नहीं होगा, प्रीलिम्स पे हम बहुत बार बात कर चुके हैं या आने वाले समय में और भी बातें करेंगे।
लेकिन आज का जो ये मेन फोकस है मुख्य परीक्षा पर है। मुख्य परीक्षा के अलावा हम कहीं भी नहीं भटकेंगे। तो शुरू से हम शुरुआत करते हैं। जैसे ही आप प्रीलिम्स एग्जाम देते हो और जब आपका प्रीलिम्स एग्जाम क्रैक हो जाता है तो उसके बाद आता है आपका मेंस का पेपर। और मेंस का पेपर इस पूरे आप प्रोसेस देखोगे CGPSC का तो सबसे बड़ा पड़ाव आपका मुख्य परीक्षा होता है, जिसमें आपका लिखित परीक्षा होता है, यानी कि तीन घंटे बैठकर आपको एक पेपर को लिखना होता है। बहुत सिंपल सी बात है। अब यहां पर देखो CGPSC मुख्य परीक्षा में आप देखोगे आपके सात पेपर होते हैं, एक से लेकर सात तक। प्रत्येक पेपर की समय अवधि आपको तीन घंटे की दी जाती है और प्रत्येक पेपर में आपको 200 नंबर मैक्सिमम देखने को मिलते हैं। टोटल अगर आप मार्क्स देखोगे तो ये होता है 1400, सात पेपर 200 यानी कि 1400। इसके बाद आपका 150 नंबर का, जब आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाते हो इस एग्जाम को देने के बाद, तो 150 नंबर का आपका इंटरव्यू होता है और 1550 नंबर पर ही आपका मेरिट लिस्ट जो है तैयार होता है, मैक्सिमम मार्क्स को देखते हुए, पोस्ट को देखते हुए। ठीक बात है, समझ आ रही। पेपर नंबर वन की अगर हम बात करें तो इसमें आपको मिलता है लैंग्वेज, भाषा, यानी कि आपको इसमें हिंदी पढ़ना पड़ेगा, इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा और छत्तीसगढ़ी भाषा पढ़ना पड़ेगा, तीनों। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, बस यहाँ पर एक ओवरव्यू समझ लो कि आपको किस तरीके से चीज़ों को मिलने वाला है। पेपर नंबर टू आपका एसे राइटिंग होता है, तीन घंटे का होता है, दो पार्ट में होते हैं, नेशनल, इंटरनेशनल और छत्तीसगढ़। दो दो आपको एसे लिखना होता है, तीन घंटे समय दिए जाते हैं, ये भी 200 मार्क्स के होते हैं। प्रश्न पत्र थ्री से आपका यहां पर जनरल स्टडीज शुरू होता है। प्रश्न पत्र वन भाषा, दो एसे और उसके बाद आपका पांच जीएस, यानी कि इस तरह से आपका टोटल जो है सात पेपर होता है। जीएस वन में अगर आप यहां पर देखोगे तो आपको Indian history, constitution, Chhattisgarh history पढ़ने को मिलेगा। फिर अगर आप जनरल स्टडीज टू में यानी कि पेपर नंबर फोर में आओगे तो वहां पर आपको मैथ्स, रीजनिंग, जनरल साइंस, इसके अलावा साइंस एंड टेक, एनवायरनमेंट, ये सारी चीज़ें पढ़ना पड़ेगा। फिर जनरल स्टडीज नंबर तीन में अगर आप आओगे तो यहाँ पर इंडियन इकोनॉमिक्स मिलेगा, छत्तीसगढ़ का इकोनॉमिक्स मिलेगा, इंडियन ज्योग्राफी मिलेगा, छत्तीसगढ़ का ज्योग्राफी मिलेगा, यानी कि ये पेपर नंबर फाइव की बात हो रही है। इसमें भी तीन घंटा, इसमें भी दो मा-, दो सौ मार्क्स। पेपर नंबर सिक्स में आओगे तो फिलोसफी, सोशियोलॉजी, छत्तीसगढ़ के art and culture, tribals, tourism, ये सब सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगा। वो आपका पेपर नंबर सिक्स यानी कि general studies four. General studies अगर हम फाइव की बात करें तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जितने एक्ट्स बनाए गए हैं या फिर छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की तरफ से जो इंपॉर्टेंट एक्ट्स बनाए गए हैं, छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से जो इंपॉर्टेंट स्कीम्स चलाए जा रहे हैं, national international, national international sports events या फिर ऑर्गेनाइजेशन, ये सब सारी चीज़ें पढ़ने को मिलेगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। ये पेपर नंबर सात की बात हो गई यानी कि जनरल स्टडीज फाइव। ये सारे के सारे पेपर लिखित हैं, तीन घंटे में आपको लिखना है, ठीक वैसे ही जैसे आप कॉलेज का एग्जाम देते हो, आपको आंसर शीट दिया जाता है, आपको क्वेश्चन पेपर दिए जाते हैं, वैसे ही लिखा जाता है। ठीक बात है, समझ आ रही है? हाँ, एक और यहां पर चीजें समझना कि आपको एक ही दिन में दो पेपर लिखना होता है CGPSC के समय सारणी के अनुसार, यानी कि एक दिन में आपको छह घंटे के पेपर लिखने होंगे। तो इसीलिए बोलते हैं ना कि मेंस क्लियर करना आसान नहीं है, और अगर आप सही रणनीति अपनाते हो, सही तरीके से चलते हो, सिलेबस की गहराई को समझते हो, आप स्मार्ट स्टडी करते हो, तो आपका मेंस भी आसान हो जाता है। सही तरीके से आप बहुत लंबे समय तक प्रैक्टिस करते हो, आपकी कंसिस्टेंसी मेंटेन रहती है, आप पेशेंस के साथ में पढ़ते हो, शांत दिमाग के साथ में पढ़ते हो, तभी आप मेंस क्रैक कर सकते हो। तो एक दिन में छः घंटे कंसंट्रेट होकर क्वेश्चन लिखना, आंसर लिखना, सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना ताकि आप बेहतर स्कोर कर पाओ, ये आसान नहीं होता। और ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं? जिन पॉइंट्स पे मैंने अभी डिस्कस किया, सही रणनीति होनी चाहिए, सिलेबस का गहराई पता होना चाहिए, कंसिस्टेंसी होना चाहिए, पेशेंस होना चाहिए, सब कुछ अगर आपके अंदर है तो आप मेंस में बेहतर स्कोर कर सकते हो। बात समझ आ रही है? चलो शुरू करेंगे पेपर वाइज, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो आप लोगों के लिए जानना जरूरी है। CGPSC को लेकर, मेंस को लेकर हमेशा कुछ लोगों के मन में डाउट रहता है, जो खासकर नए लोग होते हैं, जो पहली बार पेपर देने जाते हैं, उनके मन में ये डाउट खासकर आता है। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बताने जा रहा हूं वो ध्यान रखना, एक पेपर तीन घंटे का, एक दिन में दो पेपर, लेकिन तीन घंटे के अलावा भी आपको कुछ एक्स्ट्रा समय दिया जाता है और वो एक्स्ट्रा समय होता है दस मिनट का, ताकि आप रोल नंबर और बाकी सारी जो इंफॉर्मेशन आपको फिलअप करना होता है वो अच्छे से कर पाए, आप हड़बड़ाए ना। इसीलिए जब भी एग्जाम हॉल में जाओ तो आप ये मत सोचना कि तीन घंटे में ही आपको सब करना है तो जल्दी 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 करूं, और उसमें बहुत सारी गलतियां होती हैं। दस मिनट आपको अलग से समय दिया जाता है। ये पहला इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन याद रखिएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए ये है, और ये खासकर बहुत सारे लोगों के मन में डाउट रहता है और बहुत सारी क्वेरीज भी आते हैं हमारे पास इस बात को लेकर कि अगर मैं एक पेपर को इंग्लिश में लिखूं और उसके बाद बाकी छह पेपर को मैं हिंदी में लिखूं, क्या ऐसा संभव है? ऐसा संभव है, लेकिन इसमें एक कंडीशन है। आपको जो आपका भाषा वाला पेपर है, यानी कि पेपर नंबर वन, उसको छोड़ के बाकी के जो छह पेपर हैं उसे आप हिंदी या इंग्लिश में लिख सकते हैं। आप चाहें तो दो पेपर को हिंदी में लिख लें, बाकी चार पेपर को इंग्लिश में लिख लें, या आप चाहें तो आ, तीन पेपर इंग्लिश में लिख लें, तीन पेपर हिंदी में लिख लें, आपको जो मन करे वो कर सकते हो, अपनी भाषा के अनुसार लिख सकते हो। लेकिन आप ये चाहोगे कि मैं एक ही पेपर में हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखूं, ऐसा नहीं हो सकता। आपको लगेगा कि पेपर नंबर छः पार्ट वन इंग्लिश में लिख लेता हूं और पार्ट थ्री हिंदी में लिख लेता हूं, तो ये नहीं होगा। हाँ, आप पूरा पेपर नंबर छः चाहो तो हिंदी और इंग्लिश में लिख सकते हो, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ये था आपका दूसरा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। तीसरा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए ये है, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको प्रत्येक पेपर में 33% मार्क्स स्कोर करना अनिवार्य है। ठीक उसी तरह से कि आपको जब स्कूल में आप एग्जाम देते थे तो 33% पासिंग मार्क्स होता था, 33% आप नहीं लाए तो फेल हो, तो उसी तरह से इसमें भी होता है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो 33% आपको हर पेपर में मार्क्स लाना ही होगा, यानी कि छियासठ नंबर कंपलसरी है। और लेकिन अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ओबीसी, एससी, एसटी, तो आपको यहां पर 23% मार्क्स जो है वो लाना अनिवार्य होगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जिसको आपको यहां पर ध्यान में रखना होगा। एग्जाम हॉल में जाएं या फिर सिलेबस को जब आप समझ रहे हैं तो ये कुछ पॉइंट्स को भी आप अपने ध्यान में रखिएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे देखो, पेपर वन और पेपर टू को हम यहां पर अलग से समझ रहे हैं और पेपर तीन से लेकर पेपर सात तक को हम अलग से समझेंगे, क्योंकि पेपर तीन से पेपर सात क्या है, जनरल स्टडीज सेम Pattern है। लेकिन पेपर वन और पेपर टू में थोड़ा सा यहां पर Pattern जो है देखने को, बदलाव देखने को मिलता है। तो इसीलिए हम सबसे पहले पेपर वन और पेपर टू को समझ लेंगे और उसके बाद जो पांच पेपर बच जाते हैं उसका सेम Pattern है, उसको हम समझेंगे। ठीक, पेपर वन में अगर हम बात करें भाषा है, भाषा यानी कि जैसे ही आप देखोगे जो आपके सामने पेपर मिलेगा, एसे का पेपर छोड़ दो तो बाकी के जो छह पेपर मिल गए वो आपको तीन पार्ट में देखने को मिलेंगे, यानी कि तीन पार्ट में अलग-अलग सब्जेक्ट्स होते हैं। अगर हम लैंग्वेज की बात करें तो पार्ट वन में आपको कौन सा लैंग्वेज मिलता है, आपको हिंदी मिलता है। और सबसे ज्यादा अगर आप पेपर वन में देखोगे तो वेटेज आपको यहां पर हिंदी को ही देखने को मिलता है। पार्ट टू में आपको क्या मिलता है, पार्ट टू में आपको जनरल इंग्लिश मिलता है। और पार्ट थ्री में आपको क्या मिलता है, पार्ट थ्री में आपको छत्तीसगढ़ी जो है वो लैंग्वेज देखने को मिलता है। अब इसका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, तो मार्क्स अगर आप पेपर वन के पार्ट वन में देखोगे तो ये है आपका 75 मार्क्स का। इसके अलावा जनरल इंग्लिश अगर आप देखोगे तो ये होता है आपका 50 नंबर का। और पार्ट थ्री छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज अगर आप देखोगे तो ये होता है आपका 75 नंबर का। ठीक, पार्ट वन और पार्ट थ्री उतना ही मार्क्स होता है। अब टोटल 200 नंबर हो गए।
अब यहां पर अगर हम, अब यहां पर आपके मन में सवाल आएगा कि सर तीन घंटे का पेपर होता है, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार से होता है, तो क्वेश्चंस कितने आते होंगे? तो क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप देखोगे तो तीनों पार्ट को मिला दो तो टोटल जो क्वेश्चंस होते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर आप देखोगे तो 34 होता है, यानी कि 34 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने होंगे। पहला पार्ट से अगर हम देखें तो यहां पर आपको 18 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। वहीं अगर हम दूसरे पार्ट से बात करें तो 8 क्वेश्चंस देखने को मिलता है और तीसरे पार्ट में भी आपको यहां पर 8 क्वेश्चंस देखने को मिलता है। और इस तरह से टोटल जो क्वेश्चंस ऑफ नंबर होते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होते हैं वो 34 होते हैं। तो सबसे ज्यादा वेटेज आपको यहां पर मिलेगा। और बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि हिंदी का जो मतलब जो लैंग्वेज का पेपर है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, स्कोर करना इसमें मुश्किल होता है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा स्कोरिंग पेपर है। आप इसमें क्या है ना कि इसमें कुछ लॉजिकल है नहीं, आप बहुत आसान से स्कोर कर सकते हो अगर थोड़ा सा चीज़ों को ध्यान दो तो। खासकर इंग्लिश मीडियम वाले एस्पिरेंट को थोड़ा सा डिफिकल्टी होता है, मैं ये मानता हूं, लेकिन सिलेबस के अकॉर्डिंग बहुत शांत मन से थोड़ा सा टाइम देकर अगर आप इसे सीरियसली पढ़ लो तो ये मैक्सिमम स्कोरिंग पेपर साबित हो सकता है। हिंदी में क्या होता है? हिंदी में ग्रा-, ग्रामर होता है, गद्यांश होता है, अपठित गद्यांश होता है, पठित गद्यांश होता है, जिसको पढ़कर आपको शॉर्ट में लिखना होता है, जिसको पढ़कर आपको क्वेश्चंस लिखने होते हैं, आपको यहाँ पर, अ, लेटर लिखने के लिए आता है। तो थोड़ा बहुत अगर आप प्रैक्टिस कर लो, थोड़ा बहुत चीज़ों को पढ़ लो तो बहुत अच्छे से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हो। हिंदी का वेटेज थोड़ा सा ज़्यादा है, यहाँ पर मैं पहले ही बता रहा हूँ। और पढ़ना क्या है, जब आप ट्वेल्थ लेवल तक स्कूल में थे तो आप हिंदी इंग्लिश पढ़ते थे, आपको जिस तरह से पेपर देखने को मिलता था ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी पेपर देखने को मिलता है हिंदी और इंग्लिश में। इंग्लिश में ज़्यादातर ग्रामर है, प्रेसेज राइटिंग है, पैसेज है, तो बहुत आसानी से आप यहाँ पर अच्छा स्कोर कर सकते हो। ट्रांसलेट करने के लिए क्वेश्चंस आएंगे, थोड़ा सा मेहनत लगाओगे तो अच्छा स्कोर कर सकते हो। अगर यहाँ पर देखोगे हिंदी में तो मैक्सिमम मार्क्स अगर आप देखोगे तो 10 मार्क्स के मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। 10 मार्क्स के क्वेश्चंस क्या होते हैं? ट्रांसलेट करने वाले 10 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं। इसके अलावा 6 नंबर के भी क्वेश्चंस होते हैं और 8 नंबर के भी क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें आपको एक गद्यांश दिया गया है, गद्यांश के 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं, एक क्वेश्चंस के 2 मार्क्स, तो उस तरह से 8 मार्क्स। या फिर कुछ अनुवाद करने के लिए दिया हुआ है, 6 क्वेश्चंस दिए हुए हैं, 6 क्वेश्चंस पे एक एक मार्क्स, 6 नंबर के क्वेश्चन। तो इस तरह से हिंदी और इंग्लिश ठीक वैसे ही मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन इसमें देखा गया जैसे हम टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जाम देते समय मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन अपने स्कूल में देखा करते थे, ठीक उसी तरह से। ठीक है, बात समझ आ रही। उसी तरह से आपको यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी मीडियम वालों को इंग्लिश से थोड़ा सा डर लगता है, उनको लगता है कि इसमें हम कम स्कोर कर पाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर थोड़ा सा भी बेसिक इंग्लिश आपने पढ़ रखा है, 10वीं तक के 12वीं तक के चीज़ों को थोड़ा समझते हो, वोकैब क्या होता है, प्रेसिस राइटिंग क्या होता है, ये सब चीज़ें थोड़ा बहुत समझते हो तो आप इसमें बेहतर स्कोर कर सकते हो। मैंने शुरू में ही बोला कि ये बेहतर स्कोरिंग मार्क्स है। और पार्ट 3 छत्तीसगढ़ी, तो खासकर इंग्लिश मीडियम वाले एस्पिरेंट और जिनको छत्तीसगढ़ी का थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं है उनको ये डर लगता है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा छत्तीसगढ़ी ग्रामर पे फोकस कर लो, थोड़ा सा इसमें मेहनत कर लो तो अच्छा स्कोर कर सकते हो, क्योंकि इसमें मैक्सिमम जो होते हैं वो छत्तीसगढ़ी ग्रामर से क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं।
तो ये आपका लैंग्वेज का पेपर है। इस तरह से इसके मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, इस तरह से इसमें क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं तीनों पार्ट में। बात समझ आ गई। इसके बाद पेपर नंबर टू, एसे राइटिंग, ये भी मैक्सिमम स्कोरिंग है, लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट है current affairs पढ़ने में, चीजों को पढ़ने में, चीजों को समझने में, इंटरनेशनल रिलेशन को समझने में, जैसे अभी रशिया यूक्रेन का इश्यूज चल रहे हैं, जैसे तालिबान का इशू एक समय में देखने को मिला था, जैसे साउथ चाइना सी में यूएस और चाइना के बीच जो टकराव देखने को मिला था, तो अगर आप, अगर आप इन चीजों को इंटरनेशनल रिलेशन या फिर नेशनल जो बड़े-बड़े इश्यूज हैं, चाहे आप मीडिया के इश्यूज देख लो, चाहे अभी जो हिजाब का इशू चल रहा है वो इशू देख लो, तो अगर आप इन इश्यूज में इंटरेस्ट रखते हो, चीजों को आप डिप्लोमेटिक तरीके से चीजों को समझने का आपका इंटरेस्ट है, तो आप इसमें बेहतर स्कोर कर सकते हो। तो पेपर वन, सॉरी, पार्ट वन और पार्ट टू, पेपर नंबर टू का इसमें दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट जो होता है वो आपका नेशनल और इंटरनेशनल इशू से आपको दो ऐसे लिखने रहते हैं, लेकिन आपको यहां पर चार क्वेश्चन दिए जाते हैं, यानी कि चार टॉपिक दिए जाते हैं जिस पे आपको ऐसे लिखना होता है। लेकिन इन चार टॉपिक में से आप दो टॉपिक पर ऐसे लिखोगे। मैक्सिमम जो वर्ड लिमिट होता है इसमें 750 मैक्सिमम वर्ड लिमिट होता है और एक एसे पे आपको 50 नंबर अधिकतम मिल सकते हैं। पार्ट वन से दो एसे आपको लिखना है चार में से, तो 50 50 100 नंबर पार्ट वन से नेशनल इंटरनेशनल इश्यूज पर। उसी तरह से पार्ट टू छत्तीसगढ़ इश्यूज पे आपको एसे लिखना होगा। यहां पर भी आपको चार क्वेश्चन यानी कि चार टॉपिक दिए जाएंगे जिसमें से आप दो को चूज करके किसी पर भी लिख सकते हो। अब इसके भी जो वर्ड लिमिट है वो आपका 750 है मैक्सिमम, और इसमें भी आपको एक पर 50 मिलेंगे और इसका भी जो मैक्सिमम मार्क्स होगा 50 इंटू टू यानी कि 100, इस तरह से 200 नंबर के। और ऐसे में भी जब आप सिलेबस में देखोगे ना तो वहां पर ब्रीफ किया हुआ है कि क्या-क्या चीजें लिख सकते हो। आपको कंक्लूजन लिखना होगा, आपको जो उसके पॉजिटिव व्यू है वो लिखना होगा, निगेटिव व्यू जो है वो लिखना होगा, क्योंकि जब भी ऐसे लिखते हैं ना हम तो डायनेमिक अप्रोच को अपनाना बहुत ज़रूरी होता है। तो वो चीज़ भी सिलेबस में ब्रीफ किया हुआ है। तो जब हम सिलेबस के अंदर जाएंगे, टॉपिक को समझेंगे, विषय को समझेंगे, ट्रेंड को समझेंगे, तो वहां पर इन चीज़ों को हम डिस्कस जरूर करेंगे। यहाँ पर बस मैं आपको सिलेबस का एक ओवरव्यू दे रहा हूं और मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से है उसका ओवरव्यू दे रहा हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अब क्वेश्चंस एंड मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन हम समझते हैं किसका, पेपर नंबर थ्री से लेकर पेपर नंबर सेवन तक का। पेपर नंबर थ्री से पेपर नंबर सेवन, पांच जीएस है आपका, थ्री से जीएस शुरू होता है, GS one, GS two, GS three, GS four, GS five, सात तक।
अब इन सातों का जो Pattern है ना वो बराबर है, इक्वल है, यानी कि पेपर थ्री से जितने नंबर के क्वेश्चंस पार्ट वन से पूछे जाएंगे, पार्ट थ्री से भी उतने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पार्ट टू से वहां पर थोड़ा सा चेंजेस है। तो जिस प्रकार से पेपर थ्री का Pattern आपको देखने को मिलेगा उसी प्रकार से आपका Pattern पेपर नंबर सेवन में भी होगा, पेपर नंबर फाइव में भी होगा। तो इसलिए पेपर नंबर थ्री से पेपर नंबर सेवन तक का जो यहां पर स्लाइड है आपको एक ही में देखने को मिल रहा होगा। इसके अलावा जब भी आप एग्जाम हॉल में जाओगे तो वहां पर आपको दो बुकलेट मिलेगा, एक आपका आंसर शीट होगा, एक आपका क्वेश्चन बुकलेट होगा, यानी कि क्वेश्चन शीट होगा। क्वेश्चंस आपको दिए रहेंगे जिसको आप घर भी ले जा सकते हो, और आंसर शीट में आपको वहीं पर क्वेश्चन भी दिया रहेगा, उसके नीचे में आपको आंसर लिखने का स्पेस दिया रहता है और उसको जमा करो, आप जा सकते हो। तो क्वेश्चंस या फिर मार्क्स कैसे इसमें डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, इन चीजों को हम समझ लेते हैं। तो अगर हम मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें कि CGPSC द्वारा कैसे मार्क्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो मार्क्स को डिस्ट्रीब्यूट ने CGPSC ने पांच खंड में किया है, यानी कि पांच सेक्शन में किया है। सेक्शन वन की हम बात करें तो यहां पर आपको दो नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सेक्शन टू की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको चार नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सेक्शन थ्री की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको आठ नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सेक्शन फोर की बात करें तो दस नंबर के क्वेश्चन और सेक्शन फाइव की हम बात करें तो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन। अभी जो बोलने जा रहा हूं उस बात को ध्यान से सुनना। ये आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट हो गया कि कौन-कौन से सेक्शन से कितने कितने क्वेश्चन, कैसे कैसे क्वेश्चन मार्क्स जो है वो डिस्ट्रीब्यूट है। अब यहां पर जो दस नंबर के क्वेश्चन है वो सिर्फ और सिर्फ आपके क्वेश्चन पेपर के पार्ट टू से ही पूछे जाएंगे, यानी कि पार्ट वन और थ्री का इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, यानी कि पार्ट वन और पार्ट थ्री से दस नंबर के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। अब जो यहां पर सेक्शन फाइव में आपको पंद्रह नंबर के क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, इसका संबंध सीधा सीधा पार्ट वन और पार्ट थ्री से है, यानी कि पार्ट टू से पंद्रह नंबर के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। अब दो नंबर के क्वेश्चन एक पेपर में कितना होता है, हालांकि यहां पर जो सेक्शन डिस्ट्रीब्यूट है उसे मैं बता रहा हूं, पार्ट आगे मैं आपको यहां पर डिफाइन करूंगा। तो सेक्शन वन से अगर हम क्वेश्चन देखें तो दो नंबर के क्वेश्चन कितने होते हैं, बाईस क्वेश्चन होते हैं। इसके अलावा अगर हम सेक्शन टू से बात करें, चार नंबर के क्वेश्चन कितने क्वेश्चन होते हैं, तेरह क्वेश्चन होते हैं। आठ नंबर की क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये आपको आठ क्वेश्चन देखने को मिलता है। और उसी तरह से अगर हम सेक्शन फोर में दस नंबर के क्वेश्चंस की बात करें तो ये एक क्वेश्चन होता है, पार्ट टू से एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है। हालांकि आपको दो क्वेश्चन दिया जाएगा जिसमें से आपको एक का उत्तर लिखना है, तो एक क्वेश्चन दस नंबर का होता है। और पंद्रह नंबर के क्वेश्चन कितने होते हैं, तो पंद्रह नंबर के यहां पर आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। एक क्वेश्चन आपको पार्ट वन से मिलेगा, एक क्वेश्चन आपको पार्ट थ्री से मिलेगा। हालांकि पार्ट वन में भी पंद्रह नंबर के दो क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें से आपको एक लिखना है। पार्ट थ्री में भी पंद्रह नंबर के दो क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें से आपको एक लिखना है। तो इस तरह से आपको यहां पर दो क्वेश्चन आपका 15 नंबर का भी देखने को मिलता है। अब इन सबको ऐड कर दो कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन एक पेपर में कितना हो जाता है जनरल स्टडीज का। तो जब आप इसे ऐड करोगे तो यहां पर आप देखोगे कि टोटल जो क्वेश्चन है वो 46 देखने को मिलेगा। 2 नंबर, 4 नंबर, 8 नंबर, 10 नंबर और 15 नंबर मिलाकर 46 क्वेश्चंस आपको 3 घंटे में सॉल्व करने हैं। तो प्रैक्टिस, स्पीड, एक्यूरेसी, सब टैलेंट, स्किल आपको अपने अंदर बिल्ड करना होगा, तभी आप जो है इनका आंसर लिख पाओगे। अब हम वर्ड लिमिट्स की बात करते हैं। वर्ड लिमिट्स भी ज़रूरी है क्योंकि जो आपका आंसर शीट होगा उतना ही स्पेस दिया रहेगा आपको लिखने का जितना वर्ड लिमिट CGPSC ने तय किया है। तो 2 नंबर के लिए अगर आप वर्ड्स लिमिट को देखोगे तो 2 नंबर का जो वर्ड लिमिट्स है वो है आपका 30 वर्ड्स। 4 नंबर में वर्ड लिमिट्स अगर आप देखोगे तो ये है आपका 60 वर्ड्स। ठीक, 8 नंबर का अगर आप देखोगे तो ये आ जाता है आपका 100 वर्ड में आपको लिखना होगा। 10 नंबर की अगर हम बात करें तो ये आपको 125 वर्ड में लिखना होगा। इसके बाद अगर हम 15 नंबर की बात करें तो ये आपको 175 वर्ड्स में आपको आंसर लिखना होगा। तो ये चीजें कुछ सेक्शन वाइज था जिन चीजों को आप समझ पाओ कि कैसे मार्क्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है CGPSC द्वारा। ये एक ओवरव्यू था मेन सिलेबस के कि आपका पेपर नंबर 3 से लेकर पेपर नंबर 7 तक 5 सेक्शन में मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट है, 2 नंबर, 4 नंबर, 8 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर। अब सवाल ये आता है कि हमारा पेपर के जो सब्जेक्ट्स होंगे वो 3 पार्ट में डिवाइड होंगे एक पेपर में। तो पार्ट 1 से कितने क्वेश्चन आएंगे, पार्ट 2 से कितने क्वेश्चन आएंगे, पार्ट 3 से कितने क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि टोटल क्वेश्चन तो हमने देखा 46 है। अब ये 46 से पार्ट 1 से कितने क्वेश्चन होंगे, पार्ट 2 से कितने क्वेश्चन होंगे, पार्ट 3 से कितने क्वेश्चन होंगे, इस बात को हम समझते हैं। जैसे मान लो एक पेपर 3 का मैं यहां पर एग्जांपल ले रहा हूं। पेपर 3 में आपका क्या है, पार्ट 1 में इंडियन हिस्ट्री पढ़ना है, पार्ट 2 में क्या पढ़ना है, पॉलिटी पढ़ना है, कॉन्स्टिट्यूशन है वहां पर, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है। पार्ट 3 में आपका क्या है, छत्तीसगढ़ का हिस्ट्री है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि तीनों पेपर नंबर 3 से लेकर पेपर नंबर 7 तक, हालांकि पेपर नंबर 1 में भी जो पार्ट का मार्क्स वाला, अ, पार्ट है वो सेम है। तो यहां पर आप पार्ट 1 से आपको देखने को मिलेंगे कितने मार्क्स, 75 मार्क्स मैक्सिमम। पार्ट 2 से 50 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और पार्ट 3 से भी 75 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। बात समझ आ रही? अब यहां पर जो 2 नंबर के क्वेश्चन होंगे किससे? पार्ट वन से, तो दो नंबर के क्वेश्चन यहां पर आपको देखने को मिलेंगे आठ। टोटल पेपर में कितने दो नंबर के क्वेश्चन होंगे? बाईस। पार्ट वन में कितने? आठ। और सेम चीज होगा, जो पार्ट वन और पार्ट टू, थ्री का Pattern है वो सेम है, तो यहां पर भी आपको दो नंबर के क्वेश्चन आठ देखने को मिलेंगे। अब पार्ट टू की अगर हम बात करें तो यहां पर पचासी मार्क्स है मैक्सिमम, तो यहां पर दो नंबर के क्वेश्चन कितने आपको छह देखने को मिलेंगे। चीजें समझ आ रही? अब हम पार्ट वन में अगर चार मार्क्स के क्वेश्चन की बात करें तो चार मार्क्स के क्वेश्चन कितने मिलेंगे? यहां पर आपको मिलेंगे पांच। उसी तरह से पार्ट टू में चार नंबर के क्वेश्चंस कितने मिलेंगे? तो पार्ट टू में हमें चार नंबर के क्वेश्चंस मिलेंगे कितने? तीन। और सेम यहां पर चार नंबर के क्वेश्चंस कितने मिलेंगे? पांच। और चार नंबर का वर्ड लिमिट्स कितना है? तो चार नंबर का जो आपका वर्ड लिमिट्स है सिक्सटी वर्ड्स में आपको आंसर लिखना होगा। तो इतने क्वेश्चन आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। अब हम आठ नंबर की बात करें तो आठ नंबर के क्वेश्चन अगर हम बात करें पार्ट वन से तो तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके बाद अगर हम पार्ट टू से बात करें तो यहां पर आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आठ नंबर के, और पार्ट थ्री से भी अगर हम बात करें तो यहां पर आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक बात क्लियर है? अब इसमें आप ये देखो दस नंबर के क्वेश्चन, जैसे मैंने बताया अभी थोड़ी देर पहले कि पार्ट टू से ही पूछे जाते हैं, पार्ट वन और पार्ट थ्री से नहीं पूछे जाते। तो इसमें आपको पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस एक सॉल्व करना होगा। वर्ड लिमिट्स 175, दो क्वेश्चन दिए जाएंगे, एक आपका जो है वो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन होंगे और इसमें एक क्वेश्चन जो है वो आपका दस नंबर का होगा, एक क्वेश्चन आपका दस नंबर का होगा, इसमें पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस नहीं आएंगे। ये ध्यान रखना कि जब भी आप प्रिपरेशन करो तो पार्ट वन के लिए मैक्सिमम आपको 175 वर्ड्स में क्वेश्चन तैयार करना है, ये भी स्मार्ट स्टडी का एक पार्ट है। पार्ट टू में आपको मैक्सिमम 125 वर्ड्स लिमिट का क्वेश्चन तैयार करना है और पार्ट थ्री में भी आपको मैक्सिमम 175 जो वर्ड्स हैं लिमिट का क्वेश्चन तैयार करना होगा। तैयारी करते समय इन बातों को भी ध्यान रखना होगा, अंधेरे में चलते रहोगे तो कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। इसलिए हर एक बारीकी को समझते रहिएगा। और इसमें भी एक नंबर आपको पार्ट थ्री में भी पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चंस जो हैं वो देखने को आपको यहां पर मिलेंगे। अब आ जाता है कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हो जाते हैं। पार्ट वन में अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो आठ, पांच, तेरह, तेरह तीन सोलह और एक क्वेश्चन सत्रह, यानी कि टोटल सत्रह क्वेश्चंस जो हैं आपको किसमें, पार्ट वन में देखने को मिलेगा। पार्ट टू में अगर हम बात करें तो यहां पर छह क्वेश्चन दो मार्क्स के, तीन क्वेश्चन चार मार्क्स के, छह तीन नौ, आठ मार्क्स के दो क्वेश्चन, नौ दो ग्यारह, एक आपका यहां पर देखने को मिलेगा दस मार्क्स का, तो टोटल क्वेश्चन हो जाएगा, हो गए बारह।
पार्ट टू से। इससे भी जो पार्ट वन में है पार्ट टू में सेम होगा, यानी कि सत्रह क्वेश्चन। और इस तरह से टोटल आपको पेपर थ्री से पेपर नंबर सेवन तक में जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन मिलेंगे वो सॉरी फोर्टी सिक्स मिलेंगे। समझ आ गया? तो ये पेपर नंबर थ्री से लेकर पेपर नंबर सेवन तक का मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन पार्ट वाइज में कैसे किया गया है, इसका एक्सप्लेनेशन था। उम्मीद करता हूं यहां तक आप चीजों को बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। अब एक ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूं कि कौन से पेपर में कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, क्योंकि आने वाले समय में हम आपको हर एक सब्जेक्ट के सिलेबस के अंदर में कौन-कौन सा टॉपिक दिया गया है और उस टॉपिक से प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, ट्रेंड कैसा था, डिफिकल्टीज लेवल कैसा था, डेप्थ लेवल में कैसे उससे क्वेश्चन बन सकता है, इन सारी चीज़ों का बात करेंगे। लेकिन एक ओवरव्यू यहाँ पर देना ज़रूरी है पहले वीडियो में, ताकि आप चीज़ों को शुरू से शुरू करते हुए सिलेबस के अंत तक पहुंचे। तो कौन से पेपर में कौन-कौन सा सब्जेक्ट है, दो पेपर बता चुका हूं, लैंग्वेज का, एसे का। पेपर थ्री से पेपर सेवन जीएस है, कौन-कौन से पार्ट में कौन-कौन सा सब्जेक्ट है, इस बात को समझ लो। यह भी ध्यान रखना सबसे पहले कि आप सातों पेपर में अगर आप सब्जेक्ट देखोगे तो लगभग आपको 25 से 26 सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। एक पार्ट में देखोगे एक ही, कई जगह एक पार्ट में सिर्फ एक सब्जेक्ट है, लेकिन कई जगह पर आपको एक पार्ट में जो है एक से ज्यादा भी सब्जेक्ट देखने को मिलता है। तो 25 से ज्यादा सब्जेक्ट तो आपको पढ़ने ही पढ़ने होंगे अच्छा स्कोर करने के लिए। तो पेपर नंबर थ्री की अगर हम बात करें तो पेपर नंबर थ्री आपका जीएस वन भी कहलाता है। पार्ट वन में आपको यहां पर इंडियन हिस्ट्री को देखने को मिलेगा और पार्ट वन में इंडियन हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो मॉडर्न, मिडाइवल और एनिसेंट तीनों पढ़ना पड़ेगा आपको और टॉपिक देखकर पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि हमको इंडियन हिस्ट्री पढ़ना है तो अच्छी खासी बुक उठा ली और इंडियन हिस्ट्री को पढ़ना चालू कर दिए। कई ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपके सिलेबस में नहीं है, तो उसे पढ़ने का तो कोई मतलब नहीं हुआ। तो इसलिए सिलेबस को समझकर ही, उसकी गहराई को समझकर ही पढ़ना शुरू करेंगे इंडियन हिस्ट्री। उसके बाद पार्ट टू कितने marks, पचहत्तर मार्क्स, मैक्सिमम वर्ड लिमिट्स के कितने क्वेश्चन तैयार करने हैं आपको, पंद्रह नंबर के एक क्वेश्चन जो 175 तक होगा, तो उस आधार पे आपको तैयार करना होगा। इसके बाद आता है आपका कॉन्स्टिट्यूशन और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट टू में, यहां पर आपको 50 नंबर के क्वेश्चंस होंगे और मैक्सिमम जो वर्ड लिमिट्स होगा वो 125 होगा, यानी कि 125 वर्ड तक के क्वेश्चंस को आपको यहां पर तैयार करना होगा। बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक देखोगे पॉलिटी में या कॉन्स्टिट्यूशंस में जो होना चाहिए था लेकिन नहीं है। और सबसे ज़्यादा जब ये नया Pattern आया 2017 के बाद 18 से, तो इसमें यह देखने को मिला कि पॉलिटी का वेटेज जो है वो कम कर दिया गया और ये बहुत विवाद भी हो रहा है और इस पर भी आज डिबेट होता है कि इसका वेटेज बढ़ाना चाहिए।
देखो आने वाले समय में क्या होता है, 50 मार्क्स, ठीक है, मैक्सिमम वर्ड लिमिट्स 125, जिस पे आपको क्वेश्चन तैयार करने हैं। तीसरा पार्ट छत्तीसगढ़ का हिस्ट्री, इसमें भी एनिसेंट में तो हालांकि छत्तीसगढ़ में कुछ खास है नहीं, मिडाइवल और मॉडर्न में भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी और इसमें भी आपको 75 मार्क्स ही होंगे, जैसे मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर चुका हूँ मार्क्स आपको पहले ही, और इसमें भी आपको 175 वर्ड लिमिट्स तक के क्वेश्चंस को आपको रेडी करना होगा, ठीक। इसके बाद पेपर नंबर 4 यानी कि जनरल स्टडीज 2, इसमें आपका पहला जो पार्ट है वो जनरल साइंस यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपको पढ़ना होगा। ठीक उसी तरह से जैसे आप 10th लेवल तक का फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ते हैं, अगर उसे कवर कर लें, एनसीईआरटी से कवर कर लें या छत्तीसगढ़ की जो बुक आती है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की 10th लेवल तक का CGPSC, उसे भी पढ़ लें तो भी आपका कवर हो जाएगा फिजिक्स केमिस्ट्री और आपका बायोलॉजी। इसमें भी आपका 175 वर्ड्स लिमिट तक के क्वेश्चंस को रेडी करना होगा मैक्सिमम, यानी कि 15 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पार्ट 2 की अगर हम बात करें तो इसमें आपको मैथ्स और रीजनिंग देखने को मिलेगा, 50 नंबर के इसमें क्वेश्चंस होंगे, तो इसमें भी आप इसे भी तैयार कर सकते हो। पार्ट 3 की अगर हम बात करें तो अप्लाइड एवं व्यवहारिक विज्ञान, इसमें आपको साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। एनवायरमेंट आपको देखने को मिलेगा और यहाँ भी 175 वर्ड लिमिट्स अधिकतम है, तो आपको एक क्वेश्चन को 175 वर्ड्स लिमिट में लिखना होगा, तो इसे भी आपको तैयार करना होगा। तो ये है आपका पेपर नंबर 4 यानी कि GS 2। GS 3 की अगर हम बात करें तो ये आपका मैक्सिमम डायनेमिक पार्ट हो जाता है पेपर पार्ट 1 में, खासकर इंडियन इकोनॉमी और छत्तीसगढ़ इकोनॉमी, ये दोनों आपको इसमें पढ़ना होगा। 75 मार्क्स होंगे मैक्सिमम, वर्ड लिमिट मैक्सिमम 175 में आपको एक क्वेश्चन लिखना होगा, यानी कि उसी हिसाब से आपको क्वेश्चन तैयार करना होगा, उस टॉपिक को तैयार करना होगा। तो इसमें आपको इंडियन इकोनॉमी और आपका छत्तीसगढ़ इकोनॉमी देखने को मिलेगा। पार्ट 2 की अगर हम बात करें तो इसमें इंडियन ज्योग्राफी के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, 50 मार्क्स, मैक्सिमम वर्ड लिमिट 125 तक के क्वेश्चंस को आपको तैयार करना होगा। पार्ट 3 छत्तीसगढ़ का भूगोल, 75 मार्क्स इसमें होंगे और मैक्सिमम जो वर्ड लिमिट 175 तक के आपको यहाँ पर तैयार करना होगा। तो छत्तीसगढ़ का ज्योग्राफी आपका पेपर नंबर 5 पार्ट 3 में देखेगा। ये थोड़ा सा डायनेमिक पार्ट है तो इसलिए इसमें आपको current affairs भी साथ में पढ़ते हुए चलना पड़ेगा। हालांकि इस हर एक सब्जेक्ट की गहराई में हम जरूर जाएंगे आने वाली वीडियो में। पेपर नंबर 6 GS 4 पार्ट 1 में है आपका फिलोसफी यानी कि दर्शन शास्त्र, और ये थोड़ा सा ना डिफिकल्ट लगता है लोगों को, चीज़ों को समझने में थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है चीज़ों को, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसा है इसमें जो रटना पड़ेगा। और ये पूरा सब्जेक्ट देखोगे ना, एक पार्ट की बात नहीं है, तीनों पार्ट मिला लो तो इसमें बहुत आपको रटना पड़ेगा। इसलिए मेरे हिसाब से, मतलब जो मेरा स्ट्रेंथ है उस हिसाब से मेरे को ये सबसे टफेस्ट पेपर लगता है, क्योंकि रटना चीज़ें पसंद नहीं पड़ता और रट कर लिखना वो सब थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है। तो इसलिए मैं इसमें आप चीज़ों को सिलेबस के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पढ़कर इसे आप तैयार कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा अगर आप ज़्यादा वक्त दो तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, जिनको ये पढ़ना पसंद नहीं पड़ता है उनके लिए। ठीक है, तो फिलोसफी आपको पार्ट वन में मिलेगा, सोशियोलॉजी आपको पार्ट टू में मिलेगा और छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य आपको पार्ट थ्री में मिलेगा। सामाजिक परिदृश्य कहने का मतलब है कि इसमें छत्तीसगढ़ के ट्राइब्स के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, आर्ट एंड कल्चर के बारे में पढ़ना पड़ेगा, छत्तीसगढ़ का जो थोड़ा बहुत नेशनल पार्क वाला एरिया है, सेंचुरी वाला एरिया है, छत्तीसगढ़ के टूरिज्म से रिलेटेड आपको ये पढ़ना पड़ेगा। ये वाला भी थोड़ा सा लेंदी है पार्ट थ्री, क्योंकि इसमें मैक्सिमम चीज़ें जो हैं वो आपको रटना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। तो ये वाला पेपर थोड़ा सा लेंदी लगता है मुझे। तो ये तीन सब्जेक्ट जो हैं वो आपको पेपर नंबर सिक्स पार्ट फोर में, सॉरी पेपर नंबर सिक्स जनरल स्टडीज फोर में आपको देखने को मिलेगा। अब जनरल स्टडीज फाइव यानी कि आखिरी पेपर, प्रश्न पत्र नंबर सात, ये पेपर आपको एक दिन में एक ही पेपर लिखने को मिलेगा, क्योंकि एक दिन में दो होता है तो तीन दिन में छह हो गया, तो आखिरी दिन तो एक ही पेपर बचेगा, तो इसलिए आपको इसके लिए सिंगल डे मिल जाता है। पार्ट वन की अगर हम बात करें तो इसमें कल्याणकारी विकासात्मक कार्यक्रम एवं कानून, यानी कि भारत सरकार द्वारा संसद में जो एक्ट पारित हुए हैं, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन हो गया, सूचना का अधिकार, तो इस तरह से कुछ कुछ एक्ट्स इसमें मिलते हैं। मानवाधिकार आयोग अधिनियम के बारे में पढ़ना पड़ेगा, तो ये सारे कुछ इसमें एक्ट मिलेंगे जो संसद द्वारा पारित हुआ है, मेंशन है जो भारतीय संसद द्वारा पारित किया गया है। लेकिन छत्तीसगढ़ के संदर्भ में जो एक्ट के बारे में आपको पढ़ना है वो सिलेबस में मेंशन नहीं है, हालांकि उनको मेंशन करना चाहिए था। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको समस्या हो सकता है कि चीज़ें कैसे पढ़ें, लेकिन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर को समझकर, ट्रेंड को समझकर उसे भी पढ़ा जा सकता है, उसे भी तैयार किया जा सकता है। ये वाला पार्ट भी थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन अगर आप चीज़ों को समझें बेहतर तरीके से, आप थोड़ा सा रणनीति बनाएं तो इसे भी बहुत आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। और पार्ट वन में ही आपको छत्तीसगढ़ सरकार की कुछ कल्याणकारी योजनाओं के बारे में भी पढ़ना होगा, उससे भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। ठीक, इसमें भी आपका 75 मैक्सिमम मार्क्स है और 175 वर्ड लिमिट्स तक के आपको क्वेश्चन को प्रिपेयर करना पड़ेगा। पार्ट टू की अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल, नेशनल जो स्पोर्ट्स इवेंट्स होते हैं और इसके अलावा कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में भी आपको पढ़ना होगा, यानी कि आई और स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपको इसमें पार्ट हो गया, जैसे ओलंपिक से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछ पढ़ना पड़ेगा, United Nation, BRICS, IMF, World Bank, ये सब तैयार करना होगा आपको। स्पोर्ट्स में ओलंपिक हो गया, एशियाई खेल हो गया, इसके अलावा क्रिकेट का अगर देखो फुटबॉल से रिलेटेड फीफा हो गया, तो ये सब सारी चीज़ें आपको इसमें तैयार करना होगा। ये भी थोड़ा सा आप स्पोर्ट्स वाला पार्ट थोड़ा सा लेंदी कह सकते हो, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ईजिली प्रिपेयर कर सकते हो। तो यहाँ से भी आपको 125 मैक्सिमम वर्ड लिमिट्स तक के क्वेश्चंस को रेडी करना होगा। पार्ट थ्री की अगर हम बात करें तो इसमें कुछ शैक्षणिक संस्थाएं एवं मानव विकास में उनका योगदान, जो कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है इंपॉर्टेंट, जैसे आई आई टीज हो गए, एम्स हो गए, जो भारत सरकार की कुछ इंपॉर्टेंट संस्था है जो इन सभी को रेगुलेट करती है, यूजीसी हो गया, तो इन सब के बारे में आपको पार्ट थ्री में पढ़ना पड़ेगा और ये सब का मानव योगदान में किस प्रकार से भूमिका है इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर आपको 175 मैक्सिमम वर्ड लिमिट्स के क्वेश्चंस को जो है वो रेडी करना पड़ेगा। अब इस तरह से सात पेपर हैं, पांच आपका जीएस का पेपर है, एक आपका भाषा का पेपर है, एक आपका एसए का पेपर है। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से होता है, तो नंबर के क्वेश्चंस कितने वर्ड्स, चार नंबर के क्वेश्चंस कितने वर्ड, आठ नंबर के क्वेश्चंस कितने वर्ड, दस नंबर के क्वेश्चंस कितने वर्ड, पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस कितने वर्ड्स। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत बेहतर तरीके से उम्मीद किया हूँ कि एक्सप्लेन किया होगा, आप चीज़ों को समझ पाए होंगे। अगले आने वाले जो वीडियोज़ हैं उसमें आपको ये चीज़ें समझने को मिलेगा कि हर एक सब्जेक्ट के हर एक पार्ट से, यानी कि हर एक पेपर के हर एक पार्ट से, यानी कि सब्जेक्ट्स कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन से टॉपिक से मैक्सिमम चांसेस बनते हैं क्वेश्चंस पूछने जाने का, लेवल कैसा होता है, ट्रेंड कैसा होता है, इन सारी चीज़ों को समझेंगे। ये ओवरव्यू था, इससे समझे बिना आप आगे की चीज़ों को नहीं समझ सकते थे, तो इसलिए ये ओवरव्यू पहले ज़रूरी था। अब ये भी चीज़ ध्यान रखना कि इसमें डायनेमिक पार्ट क्या क्या होता है। डायनेमिक पार्ट वो पार्ट होता है जिसमें स्टैटिक के साथ साथ current affairs भी पढ़ना होता है, अपडेटेड करना पड़ता है, वैल्यू एडिशन के लिए कह लो या फिर डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए कह लो। तो पेपर टू जो आपकी आपका एसे है वो लगभग मान के चलो डायनेमिक पार्ट पे है, यानी कि आपको current affairs से अपडेटेड रहना पड़ेगा, बेहतर तरीके से रहना पड़ेगा। पेपर थ्री आप पार्ट टू की अगर बात करो, जनरल स्टडीज टू, जहां पर आपको कॉन्स्टिट्यूशंस पढ़ने हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ना है, तो वहाँ पर चीज़ों को आपको अगर कुछ अमेंडमेंट होता है, कुछ बदलाव होता है, तो वो सारी चीज़ें थोड़ा सा आपको अपडेट रखना पड़ेगा, या फिर किसी पद का को लेकर विवाद होता है तो वहाँ से भी क्वेश्चंस देखने को मिल जाता है। हालांकि वो डायनेमिक पार्ट होता है लेकिन स्टैटिक क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे राज्यपाल की शक्तियों को लेकर विवाद होता है तो हो सकता है वहाँ से क्वेश्चन पूछ दे, दल बदल विरोधी कानून से रिलेटेड क्वेश्चन वहाँ से आपसे हो सकता है कि पूछ दे अगर न्यूज़ में है तो, तो इसका भी डायनेमिक थोड़ा तैयार करके रखना पड़ेगा। पेपर नंबर फोर में पार्ट थ्री में जो साइंस एंड टेक और इन्वायरमेंट से रिलेटेड अगर कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं या कुछ सबमिट होता है या फिर साइंस एंड टेक से रिलेटेड कुछ इसरो से रिलेटेड या सारी चीज़ें कुछ अपडेट होता है तो वो आपको अपडेट करना होगा। पेपर नंबर फाइव में पार्ट वन में इंडियन इकॉनमी और छत्तीसगढ़ इकॉनमी पूरी तरह से आप मानकर चलो डायनेमिक का पार्ट है तो उसको आपको बेहतर तरीके से तैयार करना होगा। इसके बाद पेपर नंबर छः को छोड़ दो और पेपर नंबर सात पहुंच जाओ तो उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपको current affairs से रिलेट करना पड़ेगा। एक्ट वाला भी जो पार्ट है पार्ट वन में, वो भी अगर किसी तरह से कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट हो रहा है, किसी तरह से चेंजेस हुए हैं तो उसे आपको अपडेट करना पड़ेगा। छत्तीसगढ़ के जो स्कीम्स हैं उसे तो आपको पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, जो चाहे नई स्कीम्स हो चाहे पुरानी स्कीम्स हो उसको आपको पढ़ना होगा। इसके अलावा पार्ट टू में आप चले जाओ तो जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसको तो आपको पढ़ना ही है, करंट अफेयर को भी ऐड करना है, तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को लेकर पढ़ते हुए करंट अफेयर को अपडेट करते चलोगे, वैल्यू एडिशन करोगे तो अच्छा मार्क्स आप स्कोर कर सकते हो।
अब बात आ गई स्पोर्ट्स इवेंट्स वाला पार्ट टू में ही, तो उसको लेकर भी आपको रेगुलर अपडेट रहना पड़ेगा कि कौन-कौन से स्पोर्ट्स के इवेंट्स हुए हैं, उस स्पोर्ट्स का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कैसे है और उसके कुछ-कुछ जो नियम्स होते हैं उसके बारे में पूछा जाता है। क्रिकेट से रिलेटेड नियम, हॉकी से रिलेटेड नियम, कितने प्लेयर्स होते हैं, ये सब सारी चीज़ों को भी आपको पूछा जाता है और पूछा गया है, तो ये सब सारी चीज़ों के लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा, अगर उस तरह से किसी चेंजेस हो रहे हैं तो उसके बारे में भी पढ़ना पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट ने कुछ उसके ज़रिए कुछ ह्यूमन डेवलपमेंट के रिसोर्सेज को बदला है या फिर नए ह्यूमन डेवलपमेंट रिसोर्सेज लाया है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के जरिए, तो वो सारी चीज़ें भी आपको अपडेट करने की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आने वाला जो वीडियो होगा वो आपको और डेप्थ लेवल पर और चीज़ों को बेहतर तरीके से समझाया जाएगा। और इस सीरीज़ में मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको लगभग पाँच वीडियोस मिलने वाले हैं। ये पूरा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर और सिलेबस के एनालिसिस पर आधारित डिफरेंट एंगल्स के साथ में। ठीक, तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.